Hey everyone welcome back once again to BTS CAD expert कैसे हैं आप आपके लिए लिए क्या है बिल्डिक एस्टिमेशन कॉस्टिंग सीरीज की लेक्चर नबर तू पिछले वाले लेक्चर में हम लोग ने डिसकस किया हुआ था है कि हम लोग कैसे साइट के लिए करेंगे पूरा ट्रस यहां पर देख सकते यह पूरा ट्रस है आज तक हम लोग ने जितने भी डिसकस दिसकस किये बिल्डिक एस्टिमेशन और कॉस्टिंग से लेटिए या बीबियस से रिलेटिए उन में से कोई भी ऐसी ड्राइंग नहीं थी जिसमें ट्रस डिसकस किया हुआ था ज स्विशनली हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं और आप भी बिलिंग से रिलेटिए चीज़े सीखना चाहते हैं चीज़ना चाहते हैं तो डेफिनिट्ली आपके लिए पीस-कैड एक्सपोर्ट जिए जहां पर आप फीज़ेट पर सारी चीज़े मिल जाएंगे अगा अगर तो description box में आपको link भी मिल जाएगी और अगर आप courses join करना चाहते हैं तो उनकी भी link आपको description box में मिल जाएगी और कोई भी doubt हो आपको तो आप हमें call भी कर सकते हैं 819929888 इस number पर call करने के बाद आपना doubts भी पूछ सकते हैं आपको कोई भी query हो आप call करके पूछ सकते हैं और इसके बाद अगर आप कोई भी support चाहते हैं चाहिए वो software से related हो चाहिए वो civil sites से related हो तो आप हमें call कर ये इस number पर जो मैंने आपके साथ already discuss किया हुआ है आपको दिख रहा है यहां पर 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 दिख रहा है 6 7 8 9 10 11 12 ठीक है ना 12 जगह क्या लगे बारा कॉलम्स लगे है कौन से कॉलम्स लगे है स्टील कॉलम्स लगे है लेकिन उसमें भी कौन सा ISMB 200 ठीक है यह है इंडियन स्टंडर्ड मीडियम बीम मैं दिखाऊंगा आपको यह कैसे होता है ठीक है यह जो रैड गलर में आपको दिख रहा है यह और यहां पर यह ठीक है यह है ISBM कौन सा 200 लेकिन जो एक्स्टरना हमारे पास है यह है ISBM 200 और जो मिड में लगा हुआ है वह है ISBM 150 ठीक है हम लोग देखेंगे इनका यूनिट वेट क्या है यह सारी चीज़ें करके हम लोग चेक भी करेंगे ठीक है आगे बढ़ते हैं लोग आगे देख लिए यहां पर आप देख सकते हैं इस से बैतर है कि यहां स करनी पड़ी कौन सी DWG file मतलब AutoCAD file वहां पर हम लोग यूज़ करेंगे ठीक है यहां पर मैं आपको दिखा दूं यहां पर आप देख सकती है जो मैं कह रहा था आपको यह वाला यह है ISBM 200 और यहां पर एक और जो एंड में लगाए यह भी ISBM 200 ठीक है ना देखेंगे हम लो और यह वाला part n circle किया है इसकी details कहां provide की है यहां पर आप देख सकते हैं नीचे इनकी details यहां पर circle में provide कर दे गई है जैसे कि आप यहां पर detail A में देख सकते हैं एक De sir का M Kingdoms लगे हैं और उसमें साइ्स क्या है को यहां पर आप देख सकते हैं मारा कि यहां पर आप देख सकते हैं निचे नेचे अर हला पे है Pvtda उसके आ पयान यहां पर आज साल यहां पर देख सकतें साथे हैं यह यहां पर दश्टेंário में तरल करेंगे उसके बाद इसका इसकी देंस्टी से मल्किप्लाइ करेंगे तो हमारे पास वेट आ जाएगा इसका ठीके ना करें उसके बाद यहां पर देख लीजिए यह विट्रिफाइड टाइल लगे हुए हमें उन से मतलब नहीं है फिलाहर हम लोग को जो ट्रस वाला पार्ट है वह देखना है उसके बाद यहां पर देख लीजिए स्टिफनर लगा हुआ है इसको मैं लेट मी क्लियर दिस आइम अब यहांपर आप देख रहे हैं जो सपोर्ट ही यह ट्रैइंग लर्स पोल है इसको क्या इस्टिफनर चिफनर और इसके बाद यहां पर आप देख सकते हैं आएस बी एंब 200 यहां पर लगा है मतलब कॉलम इस्टील कॉलम लगा उसके बाद यह हैं पी यू एफ पॉल पर देख सकते ही यह C पर जो है यह है वाल प्लेट आई एस M C ठीके ना आई S M C 150 क्या होता है S M C वह को बताओंगा आगी जाकके जब आप मैं आपके साथ प्ट शियर करूँगा वहाँ पर सारी चीज में आपके साथ बताओं तक सारी यह यह कर दो यहां पर देख लिए बेस्प्लेट 12 एक्सों पचास में मतलब यह इस तरीकी का बीस्प्लेट है यहां पर देख सकते हैं 150 एम ठीक है 150 एम और उसकी विर्थ है 80 एम और इसकी थिकनेस है मुटाई 12 एम ठीक है देखिंगे हम इसका भी यूनिट उसके बाद यहां पर देख सकते हैं गैल्वलूम शीट्स मतलब गैल्वनाइज़ शीट्स लगे हुए टिन के शीट्स लगे है जिरो पाट फॉर फाइन के इसके आहां में देख सकते हैं बर्लिंस ऑरेच अर्च मतलब होता है रेक्टेंगुलर हालो सेक्षण ठीक है मतलब यह इस तरी के गरांके सेक्षन काटिंगे तो यह इस तरी की का है और साइस का है क्या है 80 mm और इसका विड़िए क्या है 40 mm और इसकी जो थिकनिस रिथी है यह जो क्राउन है यह को रहा है इसकी थिकने स्रेटी किते 2.6 mm ठीक है देखेंगे हम लोग इसका यूनिट भी कैसे नहीं कालेंगे ठीक है उसके बाद यहां पर देख लिए आरेचस 120 62.9 यह भी हम लोग देख लेंगे आगे जाके यहां पर लिंस है पर लिंस क्या होते हैं म हसा होता है सारी दाते हैं जब ने चलते हैं पहले हम लोग ने डिसक इसमें वह लग भी किया है जो यह तिस Uh ओसके बाद दूसरा वालो पॉइंट जो ज शेप का उन शेपन नट इसकस खिया हुआ है चार नंबर उसके बाद हम लोग ने इसकस किया हुए यह स्टिफनर एक च्रेइंगल और पार्ट यहां पे लग रहा है स्टिफनर यहां पर देख सकते हैं इसको इकने सपोर्ट पर फ ब्याइब आएस बी एम आयसंब स्वरी आयसंब 200 और आयसंब फिप्टी डिसकस किया है हम लोग ठीक है अगे बढ़ते हैं अगला पॉइंट यहां पर आप देख सकते हैं यह आएस आएस बीम मतलब इंदिन स्टर्डार्ड मीडियम बीम्स है यह कौन सा 200 और 100 150 भी है हमारे पास है ठीक है यहां पर देख सकते हैं यह आतों है यह यह जो चैनल है ठीक है यह चैनल है को यह जए चैनल हैं कि कि आगे चलते हैं एंडोई में हम देखते हैं हमारे पास COP जार्ज थि मिस तो नहीं है चलीधित hey कि यहां इस यहां पर को बर deafic sounds की कनी चीज को कहती है ये इनको Scets कटें यह यहां भी यह strut क्यों से ठीकिना यह कौन सा स्ट्ट है यह वाला कॉन सा właści deux है यहे व्ला जो मेरी स्कुन है यह पोस्ट पे स्ट्रैइध यहां किसे होता है कि यह यहां पर देख सकते हैं यह जो हरेजन्डा ड्रीक्षण में यहां पे दिख रायने यह वाला अब यहां में यह वाला देख रहा है आपको यह वाला यह वाला इस डिरेक्शन में लगा है इसको किता है राप्टर क्या किता है और राफ्टर चीक है क्लियर है ओके बढ़ते हैं और क्या है हमारे पारलीन हो गया हमारे हुँख्च बिलिए हो गया पोस्ट हो गया और कुई चीज रहा गई क्या तयब भीं हो त्बहने हमसी का सद्बली सब्ैक्ताइब जो यहां से यहां चाहँ ही है टाइबीम ठीक है एक एक और के मोर्ग दिखेंगे उसके बाग क्या है यहां पे लगा हुआ है और यहां पर यहां पर यहां पर यहां पे हलंता है NSA सिंगल कर उलटा कर दिया है भाफ हाफ हाथ है चलिए हम लोग चलते हैं में साथ में जान देते हैं मिंन क्या डिसकस किया हो ऐसे किया है इसके चीज़ को यहां करे Patch I फोट पाइनलन से यह कुछ ऐसे बना जाता आपने देखा होगा हाइवेस पे जहां पर साइस बनाते हैं ठीक पैनल्स हमने बइस करने हैं यहां पर यूज करने हैं आपको प्लाइन बताता तो यह पी खोड़ां नहीं ब्लू-डेंच dragging यहां नहीं complete पर प्रसक्राइब आपके साथ पहले कर एक यह जो में राप्टर है यहां एक है यह वह पॉर्शन को किता है रण काम पह सकते हैं यह वह पॉर्शन यह वह पोशन जिसका नाम दिया हम लोगे अभी क्या बैसी्हिसको टेक्णिकल लेंगज में क्या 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 करता है delivering क्या क्या करता है उसको क्रिट हच चलते हैं लूग ओ पान फान ट्डॉटर यह भूप्र हो गए एक साधर हो गया आगे स्लते हैं और यहां पर आप देख सकते हैं यह है वापस चलते हैं हम लोग 1121 262.9 और यूनित वेट कैसा 7.82 और ये यूनित वेट आप कहां से लेके आएंगे वह आपको बताऊँ का आगी जाके जब लोग कैल्पेशन पार्ट करेंगे है ठीक है यहाँ पर देख सकते हैं जासे कि मैंने यहां पर लिखा हुआ है कौन-कौन सक्राइब सेट्षािशन है मेरे पास 8042.6 1842.6 कि युनिट वेट है का युनिट वेट ग्या है ग्या मैपना यह उनित्वीट क्या है वैट पर पीस किया रहता है और उस पर पीसमें हमारे पास साइज क्या होना छहisst лиसे क्या आप यहां पे देख सकते हैं मेरे पास साइज मेरे पास यहां पे दोज सकते सिंद के या गया है चिक हां ले यहां पर देख सकते हैं यहांप देख सकते हैं यहां फूरी क्या विट आ sangat है राप्टर किसको कहते हैं ठीक है यह सारी चीज़े क्लियर होगी से पहले हमने फॉर्मेट करना है अब एक्सल में पहला पॉइंट क्या करूंगा मैं पहला पॉइंट है मैं कुछ चीज़े सेलेक्ट करूंगा लाइक आम सेलेक्टिंग ओवर हेर अप्ट दी एल और यहां कुछ कॉलम्म रोट करूंगा और यहां पर ऑल बॉडर करूंगा ठीक है और पहले बाले वाले पॉइंट में क्या करना है मुझे पहले वाले mention कर दिया है और मैं आप क्या करूंगा अब मैं आगे बढ़ंगा चीके ऑगे पहला पॉइंट क्लियर हो गया सीरियल नंबर उसके बाद है items of work क्या लिखा जाता है items of work items of work ठीक है दूसरा point थीज़ा पॉइंट हमारे पास रहेका number क्या रहेका number of items मैं मैं बताओं गये करके सारी चीजे सुकर अगला पॉनिट क्या रहेगा रगाव मत एकट पर रहेगा कि तो कि आ कreier है उसके बाद रखिएंगे थिकनेस मां बताऊंगा एक करकर साथ चाहीं क्यों रखते हैं ठीकनेस कि सेट है कि क्लियरे लिए तब आपने पास क्या रहेगा युनिट वेट के लिए भीड उसके बाद एक और चीज रहेगी धेंसटी है ठीक है यहाँ तो बर देंस्टी यहां पर हम लोग अग्रावल आपाइक लिकिंगे टॉटल वीट है ऊचो अचो वेट इसके बाद हमने क्या रखना है यूनिट्स इसके बाद हम लोग रखेंगे रिमार्सथ करेंग मैं यहां क्या करें और यहां पर समयल में करते हूँ यहां SCP यहां पर तोटलबेट में करण गा मैं को Rica यहां पर दैंसिटी मेंदी कि अटने काम और इसको में कर दोगा हाई-laiț कर दिया मैंने और यहां पर य्लो कलर और यहां पर धिल्स करदोंगा ब्लैक अबर मारो अब का कवग और यहां में का का करम गांगा और मैं इनको बीच में लेकर आओंगा यहां पर अगर मुझे इनका साइज बड़ाना हो तो यहां पाँ से लेकर मैं सिक्सीफिटीन कर दूँका और यहां पर आप देख है यह फुना में और डीख करें पर इसे क्या देखने कर दो कि titu sing pressing writing आने और यहां पर आप देख सकते हैं कि किम ने किस कि क्रेक्रच कि करें नहीं है पहला पॉइंट हमारे पास रहेगा वह है कि हमने संपर कि के संपरेची सबक्रब्स करेंच करने सबस्ट यह सकते हैं से G fret is M.B. 200 पर जो हां पर है और मैं आपको यहां पर दिखा सकता हूं कि का पर है इसको बांचाहरा जो कर लेता हूं फूसिटिशन देख देता है पहले एस अब की यहां पर आप देख सकते हैं यह पुजिशन है यह पूजिशन है यह पूजिशन है यह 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 और यह total 30च sorry total है 12336393 12 अब इसमें भी जो हमारे पास and में पेरिफेरी में लगे यह वह आई is MB200 और जो मीड में लग है इस portion में इस portion में जितने भी लगे हैं इस portion में जितने भी लगे हैं भी अर आब पोड़ू में वो है is MB150 ठीके ना इसका अलग रहेगगा इसका अलग रहेगा यह दूसरा चाहिछ नहुत तो हम लोग पहला फोर्डू कि दूसरा वाला पॉइंट किसके नाम से लिखेंगे दूसरा वाला पॉइंट नाम लिखेंगे हम लोग ISMBC पहले हम लोग क्या लिखेंगे वापस आते एक्सल शीट पर एक्सल शीट पर हम लोग पहले नमबर लिखेंगे सिर्ल नमबर वान सिर्ल नमबर वान में फिर नंबर वां में क्या मैं यहां पर वापस आई है वान वान में क्या लिखिंगे लूब बैश्पलेट कि अब बेस्पलेट का साइज क्या है वह देख लेते हैं यहां पर मैं इसको जूम इन कर लिता हूं यहां पर आपको दिखेंगा बेस्प्रेट 300 x 200 x 12 mm 300 200 मतलब 300 इदर से 200 इदर से ठीक है यह हो गया और इसकी ठीकनिस ठीकनिस मोटा ही कितनी है इसमें 12 mm यहां पर लोग मेंशन करतेंगे लेट में मेंशन ओर हेर यहां पर लिखेंगे 300 300 और यहां पर मेंशन करेंगे 200 और मेंशन करेंगे 12 mm और यहां पर क्या करूंगा मैं ब्रेस ओफ करूंगा चीक है यहां पर यहां पर आपको दिख रहा है यह आउट हो गया इससे आउट हो गया तो यहां पर आप इसमें आज जाएगी यहां पर रैपन टैक्स में आ जाएग रहाव इसका kolor चेंज हो हले एक यहां लगजी गाए मेरे दियुकर कि यह एक यह एक यह एक यह जहां पर मरणे फास Colombia संस्कोंड 0.012 टिकने स्टिकने से तिकने से 0.012 अब हम क्या करेंगे अब हम यूनिट आपको पता होगा इसका नहीं बिल्कुल भी आपको नहीं पता है देंस्टी 7 850 ठीक है ना जब भी हम लोग देंस्टी को किसे मुल्टिप्लाइब करेंगे वोल्यूम से हमारे पास वापस निकल क से कट जाएंगे चाहिएक रथाएंगे सकतो से यह तो हम पानिट अ क्लियर देंस्टी कशी को मल्टिप्लाइब कानि को मुल्यूम से और यह थिकने यह इन यहां पर आएंगे 67.82 यहां पर युनिट्स में आजाएंगी केची इस पहला पॉइंट क्लियर पॉइंट नमर चूपर आ चाहते हैं अब पॉइंट नमर तू में हमने क्या करना है पॉइंट नमर तू में हमने इस एंबी 200 आए एस एंबी 200 तुहनड़ और दूसरा पॉइंट है तो हमारे पास आए एस एंबी एंबी 150 टीके आए संबी 150 और यह संबी 200 साइस क्या है मैंने कहां परिफेरी में आउट आउट में लगे हुए वह है क्या आए संबी 200 तो आठ है स्वारी नो है और जो हमारे सेंटर में लगे हुए है वह है आए संबी 150 वह कितने है ठीक है अगर हम बात करेंगे यूनिट वैट की यूनिट वेट की अब इसमें आपको साइज लेना ही नहीं है ठीक है आपको रिदिमेट साइज मिल जाएगा बस आपको खाली किस चीज का फैल रखना है वह है यून तरह के पर देखता हूं ऐस्मभी कि आपने पास आइसंग बेरी गुड़ है यहां पर देख लीजिये तक ये यहां पर देख लीजिए 2.2 unit weight है आपको यहां पर देखना है unit weight weight per kg ठीक है यहां पर में मेंशन कर दूँ आप के लिए यहां पर आप देख सकते हैं अब Excel में Excel में चलते हैं यहां में मेंशन कर दूँ मैं लेंक के साथ कोई मतलब नहीं unit weight से मतलब है हमें 24.24.24.24.2 और इसका क्या था 15 kg ठीक है 15 kg यहां पर मतलब नहीं है यहां पर अब इसका आप इसका कैसे नुकले के नवर टो मौल्टीप्लाय कर एक से के से नवर टो मौल्टीप्लाय कर एक इसे और आपके पास कि निए से करेंगे किसे मल्टिप्लाइब करेंगे ढ़लो डोटलस जीनल हिसेटर बोग किसा मेरे ती करेंगे अब मेरे पास आप लैंग आप हैब आप आप वापस के тूलिए किसमें ट्रऑी में हम पर उसे मौाइड कर दिया गया है कि आपकी लेंग्ध कितनी है वो कितनी है 3 meters यहां पर देख सकते है 3 meter आपकी है Height है चैक है यहां पर में चैन्स करों 3 meter ठीक है चाहे वह ISMB 200 अजिए ISMB 150 ठीक है दोनों का क्या है length height क्या है 3 meter चीक है यहां में चैने कर दूंँ 3000 और यहां पर में चolve themra 3 अब यहां पर इसको क्या करूँबाण राइग डाउन कैसे अब यहां पρείось को डाल किकेशिक पर आपको पता चल जायगा किस कीश का मल्किल्पिकेश्न यहां पे स्कोड़व क्लिक पर आपको रहलोग है का आए के यहां पर आप देख सकते हैं के आए सबस्क्राइब लिभां के लिवाली आप कियों सकते है हम यह आफरोग का इयह आप देख़ रहें है आपको याय ऐसमसिट इसका मतलब वहता है एंडियन स्टंडर्ड मीडियम वेट चैनल ठीक है और सका उनिट कितना है 16.4 kg चीक है और कितने नमर आप चैनल लगे हैं वह देखते हैं एक यहां पर लगावा एक यहां पर लगावा है सीधा-सीधा तीन चैनल लगे हैं बasset अब समय रहा है आप इसका इसकी लेंगे हैंस पता चल जाएगा यहां से दिल न करना आपको जाना पड़े गा कि समें आपको जाना पड़ेगा गवाश्यान ट्री आड अस और यहां पर देखों यहां से यहां तक क्योंकि हमें क्या है हमें हमने ट्रस्ट यहां तक लेके जाना है चीक है ओके यहां पर मैं जाओंगा लिनियर डाइमेंशन और यहां पर मैं क्लिक करूंगा यहां से यहां से यहां तक चीक है आउटर से आउटर तक जाएगी यह और इसको मैं select करूँगा और यहां से में इसके dimensions चेक करूँगा यह हो गया one five four five मतलब यह जो unit है यह सेंटी में मतलब 15.45 meters यहां पर मैं लिखूंगा 15.45 meters कहां पर Excel sheet में लिखूंगा मैं length 15.45 meters ISMC यहां पर mention कर दूं ismc क्या है 150 ठीक है इसके नंबर कितने हैं तीन लेंग कितनी है 15.45 ठीक है उसके बाद आगर हम बात करें कि इसकी कोई और शक्ता नहीं है बिल्कुल हमें मतलब है किससे आप यूनिट वेट से क्योंकि यूनिट के अब यह हमें यूनिट वेट क्यों कर रहा हूं है यूनिट पर मीटर केजी पर मीटर अब मेरे पास लेंग तो पता है कितनी 15 पॉइंट सम्फिंग उसका यूनिट के ताहें मीटर अब यह मीटर के साथ यह मीटर कर जाएगा बचे का केजी अधस टीकिन अ इसलिए हम लोग को क्या क्या जूरूरूरू पर दिया यहां पर यूनिट यूनिट वेट के साथ मुल्टिप्ला करें लेंग्ध मुल्टिप्ला करें नेमबर अप आइटम सेट अब यहां पर आएगा साथ साथ सो साथ केजी इस बास समझ में आ रही है चीक है उसके बद अगला वाला पॉइंट देख लिए लिए अगले वाले पॉइंट में हमार कि इसको मैंने स्लेक कर लिया कंट्रोल सी और यहां पहर के कंट्रोल भी करोंगा आप और यहां पर तरह में आ रहा है तो यहां पर करोगा पहले अमर आइटम देखंगा नमर आइटम कैसे पता चल जाएगा सिंपल सी बात है हम लोग ने वापस चलना है प्लान में जाना है कहां कहां यह टाइब इम्स है वह देखते हैं यहां पर मिशन लोगा रपर और यहां पर मिल लूगा अलग तो यहां पर तोड़ी सी बढ़ा देता है इसको तोड़ी सा ठ है एक यहां पर लगेगा एक दो तो ठीक है यहां पर तेन और यहां पर चार नमट आप इंडिया हुआ है यहां पर देख सकते हों लेंग यहां पर 223456 और यह 160 मैं इसको टोटल कर रहा हूं तो मैरे पास टोटल क्यारा है कितना मेरे पास टोटल ने कलके आ रहा है तूल पॉइंट 62 meters तो यहां पर मैं मैं में इसे कर दो तोल पॉइंट 62 0.06 60 mm और इसका जो ठीकनेस है वह है ठीकनेस हमारे पास है 0.0029 mm ठीक है क्लियर है करना पड़ेगा हमारे पास टाइबीम है और है यह मैं आपके साथ शेयर करूंगा यह है टाइबीम और एटी फॉट्टी जो भी हमारे पास है मैं देखा हूंगा आपको एक शिकन बेटकर ही प्रीज इसका 7.82 kg है 7.82 kg मैं चेक करता हूं कहां पर मैंने में चेक करके रखा हुआ है नाम क्याइबीम का कि ISMC कि पहले में चेक कर दूंग वापस कि ड्राइंग पर जाके क्या चीज है आपने बास यह है ताइबीम रहेचस 120 60 2.9 इसका इसका इनिट वेट क्या है इसका इनिट वेट है हमारे पास 7.82 kg मैं यहां पर में चेक कर दूंगा 7.82 kg आपके आपके पास जो ड्राइंग आईगे न उस पर मेंचन होगा यहां पर मैंचन नहीं है त्वाइब मुझे दूडना पड़ता है कल्कुलिएट करना लेक्ट मुल्टिप्लाइब इनिट वेट से अधसे और यहां पर केजी इसको एज ट्राइग डाउं कर यह चीक है उसके बाद अगला वाला पॉइंट देख लेते हैं अगला वाला हमारे पास है वह रहेगा पोस्ट देखते हैं अब इसको मैं पहले क्लियर कर देता हूं करेटे धर इ Seems तो यह मैं सीचे को अब यहां यहां भी अभी हो गया अब मुझे क्या करना यह वाले पोस्ट का छोगा दो करूंगा क today कि आपकर करोणा जो हें इस और करको करूंगा है और यहां पर आकर करूंगा करके करना कर शक्रूंगा यहांneath कर Tá स्कितने मेर पास नमबर पोस्स हम यह यहां फोच डितम है आप शो निधव कर सकते हैं यह जो अपको यहांप आप देख सकते हैं एक जो दिख रहने आप को QU मैं यहां पी आप दीख सकते हैं यह 3.06 3.06 यहां पर मेंचन कर दीचे कहा एकसल में में बुलक्त 2021 six three point zero six अब इसमें क्या है ये वाली सारी चीज़े क्या ये भी है one twenty sixty two point nine इसको सारी ये सारी चीज़ देगर करके सारी इस लेकर किसको ड्रेक रगदाउन करें ठीक है और इसको भी अब हमारे पास है estimates क्या है मारे पास वाट्बास तो टब्स है चले चेक करते है है इस अब यहां पर देख सकती स्कूलाइब मैं इसकी ठीकनेस थोड़ा सब्सक्राइब कर देता हूं ज्याद इक डिस्वत करहां है तीट कहा है चलिए एक तो ये मेरा वर्टिकल श्ट्रद्ट है एक तो मेरा ये क्लाइन स्ट है पहले मैं कलकुलेशन करूंगा किसी इसकी वर्टिकल श्टुर्ड अब आपको पता चल जाएगा कि मैंने एक्सेल में क्यों इंपट किया तंब surgical इंट लिए हो बंदि न पे देख लिए यहां पर पाइल तो आंप मेंशें नहीं प्लॉय करो है इसकी लेंग्त क्या है इसकी लेंग्त क्या एढ़ को यह हमें लेना 74 मतलब 74.75 क्या है 74.75 सेंटी मीटर तो यह मीटर में अगर मैं कनवर्ट करूंगा तो यह 0.74 आजाएगा पका एक यह दूसरा यह तीसरा यह एक एक करके मैं सारी चीजों को देख लूँगा चीकिन इस पर मेंशन कर दोगा 0.75 मीटर अब इसका चीक कर लेते हैं चीकिन वापस चलते हैं कि दूसरी वाल का कमांड लिली मेने अब यहां पर आए यहां पर सेंटर सेंटर तक यहां पर आएगा 1.47 मतलब 1.4 उसके बाद 9 है तो मतलब यहां पर 1.48 आ जाएगा 1.48 यहां पर मैंशन कर दिजिए ठीक है आपकी जो ब वह वापस नहीं पर यहां पर अब लेकर लिए यहां पर मैंशन कर ले रह जा Mengवां आ यहां पर अक्षानिक न कर ले वाँवैन हैं अब ersबाल टा मेहीं कर radio cu.1 यहां पे सकते हैं यह आ गया-वर यह बहुत वह से बहुत तो remember नोगा पहले इस सबसेות 2011. 4080 पाइड योह आँगा यहां हम ऑगा debels शीट पर इक्सली हैं क्या करण गारओ इक्ष शीटें ट थे में nessa किया mention करूंगा पहले मुझे mention करना है stressCo कि तो इसके पाद अगला पॉइंट चुमें रहेगा वह रहेगा इंकलाइंड अ मुझे ठीक है ओके नावर इतल स्कितने नावर आईटल मेरे पास चार है क्योंगि चार चार ठास है ठीक है अब यहां पर लेंगे क्यों पर यहां पर लेंग कैसी में यहां पर प्रतिकल भाइब किया और इसके बाद मुझे यहां पर क्या है यहां पर मेंसिन करनी की जरूरूर्त है क्या हां देखते हैं एक बार चेक करते हैं यहां पर 0.75 और यहां पर 1.48 यहां पर 2.21 यहां पर कों सामें यूद रहा हो ती 40 टुबएंट 6 ह्अब यहां पर मेंशें करदूगा मैं टी 42.6 यह में जाउंगा excel sheet और यहां पर मेंशन कर दूगा यहां पर मेंशन करदूंदगा 80 40 2.6 कि के हैं ट क्या करना 8042.6 है क्या अपना चलिए यहांं कर लेता हम 0.8 sorry 0.08 0.04 0.002 6 that's it और इसका unit weight देख लेते हैं किस चीज़ का 80 40 80 42.6 का चले मैंने इसका भी मेंशन करके रखा होगा डेफिनेटली 80 42.6 का 80 42.6 हां बिल्कुल है मेंशन है इसका 4.5 kg 4.6 kg है पर मीटर इसका unit weight यहां पर मैं मैं मेंशन कर दूँ यहां पर 4.6 kg को चुश्य हाँ पर इसका फोर कॉइंड आप यहां पर देंश्टी को अज़्ट कॉपी करें एंगे रहाँ यहां पर कंट्रोल वी ठीक है और यहां पर आप पर इसको अब यहां पर आई यह एए इक वर नंबर उटम्स मॉटिपलाई भाई लेंग भाई बंटिपलाई ब वोए इसको में क्लीन कर दिता हूं साङ्डी के सभूकिता है दूसाइए तीसरा यहाँ यहाँ पे 3 और इसको clean कर देता हूँ चलिए यह होगा clean इसको मैं तोड़ा से zoom in कर लेता हूँ अब यहां पर आइए कहां पर एक्स आप आप और कर फाइल पर आज यह अब यहां पर ले लिए मेंशन कमार अब यहां पर इस सेंटर से लेकर इस सेंटर तक यहां पर है 174 मतलब 1.74 ठीक है 1.74 मीटर यहां पर में मेंशन कर दूं कहां पर यहां पर 1.74 में यह वाला 1.74 अगला वाला देख लेते यह वाला चलिए वापस चलते हैं ऑटक्ट फाइल पर कमार ले ली मैंने स्पिस बार के साथ हो यहां हुआ है यहां पर मैं क्या करूँगा यहां पर देख amis 2.1 फाइव कि टू पॉयंट वन फाइव थीक है मैं ने करutा में यहां पर यहां पर xxy marble बatted सेना पड़ेगा टू पॉहां टा ठीट में हमें करना पड़ेगा टू-वान-फाइव दिया यह यह नहांं मैं लेता हूं यहaं सेंटर से यहां सेंटर तक यहां पर आ गया मेरे पास इचिन फोलिए-टू-व्ञ इस अहुझा mi यह तो टोटल चार्ड रस है ठीकिना ठीकिना ओके क्लिए चलिए 2.712.151.74 यहां पर मैं मेंशन कर दूँ एक्सल शीट में एक्सल शीट यहां पर मैं मैं मेंशन कर दूँगा एक वर्ट ब्रेस्ट ऑन 2.71 प्लस 2.15 या 2.45 था कि करिए वापस 2.15 हां बिल्कुल सही है सही जा रहा है हम लोग वापस कि मल्टिप्लाइब मल्टिप्लाइब इससे करेंगे टू क्योंकि नमबर आप आइटमस दो है रिसकी और यहां पर इसकी पर इसकी ठीक है खेलन हो गया अब मैं बत्त करूँगा किस चीज की इसकी इनित वेट की तुल नहीं मेरे पास दिया हुआ क्यों कि यह और पास यह जो ना वेतिकल वाला वाले का भी विशिया जैलों कर दो है किया उन्हां कर देता हूं मैं और यह सारी चीज़े मैं as it is copy paste करूंगा अच्छे और इसको भी copy paste करूंगा और इसको भी copy paste करूंगा ठीक है अब यहां पर आपको दिख रहा है यहां पर अब बता चल जाइब कहां से लिना है यहां प्रेंस करते हैं सब्सक्राइब कर सकते हैं तो इसकी हम लोग करेंगे तो मेरे पास principle राप्टर की लेंग था यह 7.53 कितने यह 7.53 कहां से पता चला यहां से 7.53 ऊपर दिया गया है ठीक है ओके तो यहां पर यह वापस Excel सीट और यहां फोप आपर मैंने प्सक्नास करिएंग्टर को इसको वी करिये कंट्रोल सी रहेंगे और यहां Now यहां पर और द्ले उनार्ट हो रहा है यहां पर एकुल सैट्स्ट कर लिए हैं ओस मेरे मेरे पास इस च्यार अब खीज अब यहाँ पर किया करएंगे यहाँ पे एकवेशन अमबल पहले इसकी लिंग्थ देखने कितना एक पास 7.53 पर आप लोग प्रीज के चेक गया आप लोग प्रीज पॉर्शन इसलिए मैंने मल्टिप्लाइब किया तू से मैंने चलिए चलिए यह यहां पर देखते हैं वापस करेंगा और यहां पर पता चल जाएगा मैंने क्या क्या है अब यहां पर कैसे आते हैं उनिट वेट यूनिट मतलब होता है केजी और मेरे पास है लेंग्ट कितनी मेरे पास 13.00 मीटर गया गई जब मैं यूनिट वेट को मल्टिप्लाइ करूंगा मीटर इसके साथ लेंग्द के साथ अब मैंने यूनिट वेट यूनिट वेट को मल्टिप्लाइ किया लेंग्द के साथ और इसका यूनिट क्या है के पर मीटर और इसका यूनिट क्या है मीटर तो यह मीटर मीटर के प्रवला पॉईंट ढाएंग में पता चल जाएगा में यह यहाप पर यूह यह-e कई रिन्स कैप और रिंस क्या होती है मैं देखता हुआ तो बताया था कर में यहुत होते हैं तो आड़ी होती है सब्सक्राइब और यहां से हमें पता चल जाएगा कि हमने कहां से कहां लेना क्योंकि हमने क्या करना आउट करना है थोड़ा सा किस चीज को आउट करना है हमने प्रस्कों तक त्वड़ा सा बार्ड एक सब्सक्राइब है और हमें और में उलां करूंगा और यहां पर मैं देखेंगा है मेरे पास दैमेंशन क्या आरहा है जिकता हूं मैं कितना डाइमेंश है 15.45 15.45 ओके इससे पहले भी में ले चुका हूं एक बार 15.45 चलिए पर लिंज देख लेते हैं पहले देखते हैं पर लिंज की कैल्कुलेशन डाइमेंशन तो मेरे पास आई गया दिखें एक पर लिंज यह है दूसरा यह तीसरा यह चौता यह पांचवा और यह च्पार आट वा नवा दस ग्यारा बारा टेरा चौदा फंदरा फोर्म मेरे पास कितने हैं 16 अ ठीक है तो यह पर मैं एक पर फिर से चेक करेंगे प्लीज यहां पर फिर देखता हूं कितने हैं मेरे पास थोड़ा सब्सक्राइब करना पड़ेगा से लिए यहां पे चेक कर लीजिए यहां पे ड्रा एक यह दूसरा यह तीसरा यह चौथा पांचवा छप्टा साथवा आठवा नौ इधर साइट से टोटल हो गए 18 तो यहां पर मैं मेंशन कर दो यह फो जल यहां प्यां पर्लिन यहां po फोंद एक प्रलिन एक फोटी टूइर फोटीट तुमाइट सेखividadEvery चालिये से कुपीपेश कर लाओख यहां पीश्य को कंट्रunta डिए एक तो इसको बहुत है यहां पर क् cin्टी फोटी टूइंट सेखिए ऐसे alone ना पे इसको रहेगा वह रहेगा गसेट प्लीट क्या रहेगा फीजिए नहीं कि दिया नहीं है कि इसलिए वह थोड़ा सा मिसेग रहेगा कोई बात नहीं जब एक पास अगली राए अच्छी कोई तो उसमें मैं वह वहला टॉपिक भी क्लियर कर दोंगा और फिर भी एक आयडिया देने क सुने गई आप एक बार नजर दोड़ा यह प्रीज परलें कवर हो गया ठीक है न अब हमारे पास है एक और चीज रहा गई है देखते हैं वह वह देखते हैं इसको में कर देता हूँ अभी आपको यह देखना है यह आप देख सकते हैं यहां पे जो एंटरंस है यह एंटरंस यह आप देख सकते हैं यहां से कहां से यहां से यहां से यहां तक यह लगींगे इसकी लाइद रहिए नहीं 45.2 मतलब 5.2 में रहेगी मेरे पास इसकी लेंग्द और इसमें नमर आप इटम कितमें तीम कहां से पता चला नमर आप इंटम्स के से यहीं जैसे मैंने वेंशन किया हुआ है और साइस कहा है इनका साइस देख लेते हैं यहाँ पर लिंप और यहाँ पर लिंप को मैं पर लिंप यहाँ ज्याब में जुरूरत नियुक्त को दोंगा ठीक है और यहां पर इंचिए मेरे पास नमर आप आपने मेरे पास थेन है और लेंग कितनी मेरे पास मैंचेंड है यहाँ पर 5.something चलिए 5.2 नहीं पर दू कर दूँ को यह डिटाल भी आंप किसा शेयर खरू 50 0.04 और यहां पर है 25 0.025 इसके बाद यहां पर 16 0.001 6 ओके उसके बाद यहां पर यहां पर यहां पर चेक करना पड़ेगा 40 25 1.6 मैं आपको दिखा दूँ कि यहां पर कहां पर 40 21.40 20 यहां पर 1.39 kg इसका है चलिए मैं में इसमें कर देता हूं 1.39 kg और यहां पर मैं इसको कर लेता हूं कॉपी पेस्ट देंस्टी को कंट्रोल भी तो हमारे पास कोई काम नहीं है कोई शू नहीं आप रख लिए साथ में आइडिया के लिए यहां पर मेरे पास 25 21 points something kg के आया है यहां पर मैं kg को पेस्ट कर लेता हूं कि आगे देखते हैं आगे हमारे पास यह को जीज़ है वह है राफटर किस चीज़ का राफटर पता चलते हैं चलेगा आपको यहां पर आप देख सकते हैं सी कि यहां पर आपको बताता च चलूं कि परलिंस तो हमने कवर के लेकिन यहां पर पिंक कलर में जो दिख रहा है यह राफ्टर यह कवर करना रहा गया चीकिन इसके डामेंशन कहां से पता चल जाएंगे यहां से आपको बता चल जाएंगे यह टू वन जीरो है टोटल मेरे पास कितने है त्री एक यह दूस कि यहां पर आंद तो हमनों चला देंगे च्चीम दो यहां पर मेंशन कर दूंदो मैं एक्स 네 मैं मैं यहां पर दो मैं यहां पर में गञा है कि भर आफटर का साइस क्या लोगा मैं यहां टी फुर्टी टो फ्टूशुक्वान नहीं आएगा 80 40 2.6 ठीक है 80 40 2.6 नम्राप आइटम्स कितने हैं दो लेंग्थ कितनी है 2.1 मीटर ठीक है न 80 40 80 40 2.6 80 40 2.6 है कहीं पर हां बिल्कुल है और यहां पर यहां पर युनिट वेट के साथ है कर लिए यहां पर आकर कर लिजिए अब यहां पर आकर कर लिजिए मैं यहां पर आखेकर लिए and कर लिए ऐसका निजना इसको बिड्राइब कर लिए ठीक है कोई चीज रहत नहीं गई प्लिदब कर लिए फिलाल के लिए कोई चीज नहीं रही है इब यहां पर आप देख सकते हैं यहां पे आप जीज unveil रहे i- ku बाइज हैं यहां पे हो करी चार टोटल वाल्पलीट यहां पे लिख लिख वाल गूरइज कितना है इसको मैं कॉपी पेस्ट कर लिता हूँ कि मैं कॉपी पेस्ट इस कंट्रोल सी हैं एंड कंट्रोल भी एंड कंट्रोल भी और यहां पे मैं मैं मंचिन कर लो नमबाइद इसे मैं चार ले नहीं अपने को ठीक है अभी फिलाल अपने पास यहां प्राइए इसका बोलिम देख चिक करेंगे ठीक कि ना 0.0 0.080.04 और इ एंस्टी मेरे पास पता है सिस्की देंस्टी यहां पर देंस्टी पता है यहां पर कैसे की निक रहेगा इस मतलब नज्मर ऑइटम मझां आप अपट्पक्रम चिक ने एंड वेड जिसमाल चैहित फेल कि एकतिवकर ने हिए पर इक्वल्टी में के लोगा मैं नाम खारन करूंगा और मैं पॉइंट के बाद इसको क्या करोगा पइसको क्या करोगा अब यहां पर कर लिए यह हो गया सेव अब इसको नाम देजिए ट्रस्ट शीट अब यहां पर देखो ना हमारे पास में एक पोर्शन रहे गया वह है नट्स नट बोल्ट्स करें गया नट बोल्ट्स लेकिन अगर लोग कवर करेंगे तो इसमें बहुत सारा टाइम लग जाएगा और मुश सब्सक्राइब बल्स ममझेिन गज्ट शीट शीट शीटें नर्डी शीख छीटों का विछा नट बोल्ट्स अगए डीपीड बोल्ट एक बाखवा सब्सक्ति आप देखिए लगा आइए लुच आप इसको कवर किया जाता है परसंटेज बीघिट पर से मैं दिखा तुँ आपको यहां पर हम लोग लेंगे 5% कि पर संट कितना इसको मैं करहेंगा मर्चंट सेंटर और यहां पर करूंगा टेक 5% है जिए 5% अब घी टूटल वीट और ट्रस फब्हाइब रब लेत्था निगालने धीले प्लस करना होता है यहांपे टोटल वेट ले लीजिए ठीक है हुआ अलफी नहीं हें चार्य मुए सब्सक्राइब गिरेनेोंगर 500 envie गया यहांप धिन 5. 5 percent 5 इसान क olduğ टो King या पस्ट कितनी लगें है 215%, kis कहलें गया और टोटल कितना आगैं हमारे पस्ट टोल धी मर्शंट सेंटर यहांपे टोटल टो आर्च तो टोटल वेट कितना लगेगा हमारे पास नेट यहां पर और के साथ प्लस करेंगे दो चीज़ों का किसी का और इसका और इसका अपके पास 45 कोईटल 19 कीजिये अलमोस्ट 45 कोईटल 19 कीजिये और इसमें आफ स्क्राप भी एड करेंगे 57 परसंड चीके न कोई बात नहीं वा फिरन शीट की पहले मैं आपको दिखवाओं की क्या आप सी यहां मैं आपसे आप यह लैवेशन है घान जानए है यह प्लैन यह को देख सकते हैं यहाँ पर दिक सकते हैं इसमें डिपरेशिंस है इनका दियान देना है दूसरा यहां पर देख सकते हैं जो ही हम लोग और लैप करवाते हैं एक शीट को दूसरी के ऊपर और लैप करवाते हैं जैसे कि यहां पर यहां पर एक शीट लगए यहां पर एक है यहां पर लैप करवाते हैं तो यहां पर देख सकते हैं कुछ शीट का क्या होता है इनका पसमें यह एक दूसरी के ऊपर आजाती है यह वाला पॉर्शन एक्स्टा एक दूसरी के ऊपर आजाता है एक और चीज जिसका हमें बड़ा दियान देना है वह है साइस का मैं आपके साथ पहले साइजेश करूंगा कि हमारे पास साइस क्या क्या रहते हैं यहां पर देख लीजिए और नोट डाउन भी कर लीजिए पहले जो हमारे पास रहता है 2400 2440 सॉरी 2440 यह में में साइस है यह लेंग्ध की बात कर रहा हूं है चीक है लेंग्ध है अगर इसको हम लोग फीट में करेंगे तो आलमस्ट एट फीट आ जाता है 3050 यह हमारे पास 10 वीट जैसे कि हम लोग सुनते भी आ रहा है कि हमारे दस फीट का कौन साइस की शीट लिए दस फीट की शीट्स लिए आट फीट की शीट्स लिए मैं दोनों डाइमेंशन आपके साच छिएर कर रहा हूं थीसरा हमारे पास है 4270 यहां पर इसको लिखने हम 14 feet यह वाले dimensions mm में है ठीक है अगला वाला क्या हमारे पास है आगला वाला हमारे पास है 4880 और इसको हम लोग feet में convert करेंगे तो almost almost 16 feet आते हैं अब इनकी वीडित क्या रहा है यह तो लेंगे तो होगी यह वाला portion अब यह वाला portion क्या रहेगा इनका यह इन सबका क्या रहता है यह रहता है आल्मोस्त आल्मोस 1070 mm ठीक है अगर में convert करों को तो यह 3.5 feet almost almost ठीक है यहां से हमें साइस का भी पता चला ठीक है लेंक का पता चला वीडित का पता चला अब हम देखेंगे गौज ठीक है चलिए चलते हैं लोग वाज के गौज को देख लेते हैं पहले हमारे पास फिलाव अब यहां आप देख सकते हैं जो ही हमारा गाज जो है हमारे गौज की थिकनिस कम होती जा रही है हमारा क्या है हमारा ओर आव तिकनिस जो है शीट का वह बढ़ती जा रही है और हमारा यूनिट वेट है वह बढ़ता जा रहा है तो यहां से ही पता यह ह दीक है कम है इतना पपह चला हमें टीक है आप कि जली इसको मैंटा द Алла अब हम क्या करेंगे अब हम चाल हम चलेंगे करई में पहलेए निकालना है चली हम लोग पहले वहावां की इसको कदेख़ा ह। कि यहांप चलकोली करोंगा है langे हिसे कि हम देख सकते हैं यहांसे सप्सक्ति नहीं प्रवाइड कर देगा है सचो क्फिक्षम सबस्क्राइब तक तब यहां पर आप देख सकते एंटि यह है उसके बाद एटी यह ठीके ना इटी-एटी कितना हो गए तोटल कितना हो गया एक टीटी वन शिक्सटी हो गए मैं एक क्लिक्रीटर लेके चलता हूं यहां मैं देख रहा हो 753 753 प्लस 163 तो मेरे पास आया 9 139 137 वहाला पार्ट और यह आपस मुझे ऊपता दो पता नहीं चल रहा है वह नहीं से मिलेगा वह यहां से मिलेगा मुझे कहां से यहां प्लांट से लेकिन इसमें भी थोड़ा बहुत हमें द्यान रखना है यहां पर देख सकते हैं यहां यह वाले यह वाले दाविंशन की बात कर रहा हूं मैं फिलाला मेरे पास यहां पर कितना है 1425 दिया है लेकिन हमारे कभड करना यहां तक जिसे हमने ले लिए यहाँ से यहां तक कि यह जो प्लान दिया गये यह प्लान किस चीज का है यह प्लान है रूफ का कौन सा जियाई शीट का सब्सक्राइब मैं चलता हूँ और अटकेड फाइल पे यहां से में दाइमेंशन के बारे में पता चल जाएगा कि क्या है यहां पर मैं इसको तोड़ा सब जूम इंट कर लेता हूं और यहां से मुझे पता चल रहाँ 1545 ठीक है ना तो यहां पर लेलोंगा 1545 ठीक है यहां पर मैं ड्राइंग पर मेंशन कर अगया मेरा ठीक है और लेकिन यह जो है 1545 यह 1545 एक साइड है 1445 तो मेरी वर आल डेप्थ है और अगर हम बात करेंगे लेंगत की इस फारे पोर्शन की वह कितना है 913 अगर हम बात करेंगे इस साइड की वह भी 913 ही है ठीक है ना तो मतलब मुझे 913 multiply by कि मल्टिपलाइब कितना करना पड़ेगा 1545.05 multiply by 2 चीक ना तो मेरा टोटल एरिया आज आजाएगा चलिए चलते हैं लोग एक्सली पर वापस वहां पर हम लोग इसको मेंशन कर देते हैं चलिए आप मैं मेंशन कर लेता हूं ग्याल वेलियूम शीट्स हर चीक है और अब हम चीट की आप नमबर से मतलब मुझे क्या है नमबर से यहां पर तू ले ले अगापर फीजिफा है तो आपको आपको यह मेरे पास यह अईटं मेरे पस इत्म मेरे इन पर अब कि अब यहां पर कैसे हम लोग क्यल्कूलेशन करें है चलिए वह देखते हैं लेंग्थ मेरी इन क्यल्कूलेटेट है कितनी है यहां पर वापस चलिए शीट पर यहां पर देख सकते हैं 913913 मतलग यह सेंटिमीटर में इसको में इसको में इसको में करना तो 91.3 मीटर छाएन वाइन का राओ और टोन थो मैं यहां पर मैं कर दो 9901.3 मीटर और इसकी वीजिभ लिएख कैसे करें एक आप यहां पर देको सकते हैं किया है 15.45 और यहां पर मैं नहीं कर दो 15.45 यह पिपीन पॉइंट फॉर फाइव ले ले लेते हैं लोग यह ड़ाइब की बात कर रहे हैं हम लोग 15.45 चीक है ओके अगर हम लोग यहां पर एक और चीज है यहां पर आमने गौज की थिकनेस में पड़ेगी जैसे कि यहां पर में चेंड है ड पाइव पह난पर ना सब्ली कि क्या सब्यक्तिक है और फॉर झाली चेड़े में रहें ले ऐसे लिग लेसे यहें विरग में लिएाऑ है क्वेंधिक थिकनिस का यहां पर देख सकते हैं 0.45 0.45 यहां पर 0.47 है यहां पर 0.438 मतलब अल्मोस्ट अल्मोस्ट 0.45 यहां पर हमारे पास unit rate कितना है 3.507 509 यहां पर जाहिए सबढ़ DRY-1.Phρέ़ इंड़ान करने तिए पुरौन 10509 यहां पर मेंसेन क्रदों तृप्वाइं किया चिक यहां हमारे साइज है साइज हमारे पास है थ nós जो हमने तुमें 9.13 be 30 seconds कितना था फीन पॉइन किसां सब्सक्राइब Among Mic कितना था किन फार में फिन पॉइंपर फैर फार फार चैंग में सब्सक्राइब इसमें हम लोग क्या करते हैं मैंने आपके साहगा है दिसक्राइब पर हम लोग इखनेया कहते हम लोग Acho न दो इस से 1.25 ओंग करतेना हम मौनündょ कॉर से करते हैं साही टाकर हम एक्स्ट्रा लगना क्लिए क्लिए हम लोग तैक लेते हैं 1.54 से 1.57 तक जैसे हम लोग प्लास्टर में लेते हैं 1.33 ठीकिन इसी तरीके से यहां पर यह जो और लैप है इसको कवर करने के लिए 1.25 से 1.3 तक लेना पड़ेगा फिलाल हम लोग लेते हैं 1.25 तो यहां पर यह एक्ट्रा में मुल्टिप्लाइ करना पड़ेगा तक हमारे पास quantity आच चाया ठीकिए न चलिए वापर सबते हाँ लोग शीट एक्सल शीट पर यहां पर यांप देख सकते है टूटल भी निकालने से पहले टूटल गौंट्री निकालें लोग हम लोग चालिए यहां पर में इसलिए यहां पर मैं रिमार्क्स में लिख लू हुआ है पाजहें है थी कि इस टॉटल अपे तोटल एडिए डिया अर्य आंप यह हो गया और इनको में दोनों को हाईलाइट करता हूं सेयम से स्मद्ध मैं से ताकि आपको पता चले कि हम लोग में यहां पे किस-किस चीज को रिडिए और किया है अब यहां पर मेरी लेंग नवर फाइटम स्कितने दो ठीक है ना लेंग किती है मेरे पास यह विडिक ती मेरे पास यह मल्टिप्लाइ कितना करना 1.25 जो फैक्टर है यहां पर हमारे पास टोटल कितना आएगा टूटल स्कैर फीट में आएगा 352.64 स्कैर मीटर्स ठीक है ना इसको मैं कर लेता हूं इसको मैं क्या कर लेता हूं इसको मैं पॉइंट के बाद कम कर लेता हूं डिसमिल्स के कम कर लेता हूं हो गया ठीक है यह आप गया 352.64 646 square meters okay clear है अब यहां चाहो तो मेंचन भी कर सकते हैं स्क्राइब स्क्राइब अब मेरे पास size भी है अब मैं number of items number of pieces भी निकाल सकता हूं अब number of pieces के से निकालूगा मैं वो दिखा देता हम है total quantity कि नहीं मेरे पास 352.646 352.646 यहां पर में में मैं में में कर दूँ तो टॉटल क्योंटिटी 352.646 स्क्राइर मीटर्ज अब number of items के से निकालेंगे number of pieces के से निकालेंगे number of pieces in the sense आप यहां पर देख सकते हैं सी यहां पर मैं इनकी बात कर रहा हूं इन नमबर्स इसका है हमेरे टोटल नमबर्स कितने लगें वह देख लेते हैं वापस आगे हम लोग चलते हैं दूसरी शीट पर अब नबर आइटम किसे निकालें कि टोटल एरिया कितना मेरे पास 352.646 divided by area of one sheet area of one sheet ठीक है अब यह कैसे है पता चलिए कहा हमारे पास हमें के area of one sheet कैसे है वह देख लेते हैं area of one sheet मैंने आपके साथ discuss किया था कि मेरे पास जो size है different different है 8 feet है 10 feet है 8 feet का है 10 feet का है 14 feet का है हमारे पास 16 feet का भी है फिलाल मैं लेके चलता हूं 8 feet का मतलब 2440 multiply by 1076 mm यह तो mm है 2440 मतलब 2.44 multiply by 1.076 जब मैं इसको calculate करता हूं देखते हैं कितना स्कार मीटर साथ है एक sheet का area चलिए मैं देखता हूं एक सेकंड अब देटीच मुझे यह है 2.44 multiply by 1.076 यह आता है 2.625 यह आता है 2.625 स्कार मीटर्स बात सब्सक्राइब आ रही है चीए ना अब अब आप sheets कैसे निकाले है number of sheets total area कितना मेरे पास total area मेरे पास है 253.646 divided by 2.625 मैं देखता हूं 253.646 divided by 2.625 यह आता है हमारे पास 96.696.627 numbers तो यह almost almost 97 हो गया 97 नंबर हो गया तो यहां पर हमारे पास number of sheets पी आ गया 97 चलिए हम लोग पहले अब इसका weight कितना लगी गया क्योंकि weight की हमारे पास total area और यहां पे हमारे पास unit weight में दिया गया है कि हमारे पास unit weight क्या दिया है per square meter का unit weight दिया गया है जैसे आप यहां पर देख सकते गाज 29 0.43688 मनलब almost almost 0.45 mm के है 3.509 का unit weight है kg per meter square तो यहां पे मैं आपको यहां पे आपको बता दो मैं है यहां पे आप देख सकते है unit weight क्या है मेरे पास unit weight मेरे पास है यह एक वर्ड इस multiply by total quantity total quantity कितनी मेरे पास यह ठीक है ना आपको बास हम में आ रहे है ठीक है clear है per square meter तो यहां पे मैं क्या करूंगा यहां पे मैं एंटर कर दूंगा तो यहां पे मुझे total amount लगेगा वो कितना लगेगा वो लगेगा 1237.436 kg ठीक है केजीज ओके यह बात समय में आई किस चीज का दियान रखना पड़ेगा क्या हमारे पास जो number up sheets है वो कैसे निकालेंगे क्यूंकि हमें मार्केट में जाना पड़ेगा वहां से हमें एक तो केजीज पता होने चाहिए और नमर आप sheets भी पता होने चाहिए ठीक है एक तो वह हो गया दूसरा हमारे पास क्या है यूनिट वीड पता होना चाहिए ठीक है नहीं तो आपके contract में लिखा होगा हेवी आप लगाएंगे सस्ता वाला आपके contract में लिखा होगा सस्ता वाला आप लगाएंगे तो नुक्सान होगा दूने तरीके से ठीक है और क्लियर है यह तो होगया हमारे पास GI sheets क्लियर ओके और कोई चीज तो नहीं रहेगी इसमें वापस चलते हैं तो ट्राइंग पर देखते हैं अब यहां प यहां पर एक्स्ट्रा फॉर नाट्स ठीक है यहां पर मैं क्या कर लेता हूं इक्वाल्टी करूंगा इक्वाल्टी वन परसंट हूंगा यहां 1.5 परसंट लोगा चीक है अब यहां पर आगे 18.56 केजी तो हमारा कुछ इसमें काम बन जाएगा ठीक है ओके आपको चीजे समझे में आई डेफिनेटली अगर आपकी तरप से कोई भी सजेशन हो और कोई चीज केल्कुलेट करने की या किसी और चीज का इस्टिमेशन मानाने की तो डेफिनेटली आ हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं हमेशा आपकी हल्ग करेंगे और डेफिनेटली आपका आपकी जो अराय है आपका जो सजेशन है डेफिनेटली हमारी पहली प्रियार्टी होगी तो अगर आप भी प्रोफेशनल हमारे साथ जुनना चाहते हैं डेफिनेटली कोर्स की लिंक आपको description box में मिल जाएगी जैसी कि हम लोग के पास different professional courses like billing है building estimation costing है BBS है जिसे हमारे पास quantity survey रेटिलने से basic sub-seval engineering है और बहुत सारे software related courses है अगर आप हमें जोइन करना चाहता है अगर अगर कोई हो तो आप हमें call भी कर सकते 819929888 पर मिलते हैं अगले वीडियो में नई topic के साथ नई जोश के साथ तिल देन बाबाए please nhưng Chanel is वाहता है कि ऊहरा है नोश करना चाहता है क्रवनौ शुटर है बागा थागा चुटर है बाइ झाल झाल